नमस्कार, मैं हूं आपके साथ निखिल और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel the full volume. The full volume के करंट अफेयर सेक्शन में आपका स्वागत है। प्रश्न एक, किस मंत्रालय ने देश में कट्टरता से की स्थिति पर एक शोध अध्ययन को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए वित्त मंत्रालय, ऑप्शन बी रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी गृह मंत्रालय, ऑप्शन डी जनजातीय मामलों के मंत्रालय। और आपका सही जवाब है ऑप्शन सी गृह मंत्रालय। यह पहली बार है कि गृह मंत्रालय ने देश में कट्टरता की घटनाओं का विश्लेषण करने के लिए अध्ययन को मंजूरी दी है। GS Vajpayee centre for criminology and victimology national law university Delhi के निर्देशक अध्ययन का संचालन करेंगे। अध्ययन का उद्देश्य कानूनी रूप से रेडिकलाइजेशन को परिभाषित करना होगा और गैरकानूनी गतिविधियों के रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ में संशोधन का सुझाव दिया जाएगा। प्रश्न दो, भारत में सबसे पुरानी ज्ञात मानव निर्मित नैनो वस्तु की खोज किस राज्य में की गई है? Option A Assam, option B Paschim Bengal, option C Tamil Nadu, option D Delhi. और आपका सही जवाब है ऑप्शन सी तमिलनाडु। वैज्ञानिकों ने दुनिया में सबसे पुरानी ज्ञात मानव निर्मित नैनो वस्तु की खोज तमिलनाडु के किलिडी में पुरातत्व स्थल से मिले मिट्टी के बर्तन पर लगी विशेष काले रंग की परत में खोजी है। यह मिट्टी का बर्तन करीब 600 ईसा पूर्व का है। मिट्टी के बर्तन पर चढ़ाई गई परत कार्बन नैनो ट्यूब की बनी है, जिसकी वजह से यह 2600 साल बाद भी सुरक्षित है। प्रश्न तीन, भारत में पहली बार विलो वार्बलर किस स्थान पर देखा गया? Option A Maharashtra, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh, option D Kerala. और आपका सही जवाब है ऑप्शन डी केरल। यह केरल में पहली बार वेल्यानी पुंचकरी चावल के खेतों में देखा गया। यह सबसे छोटे प्रवासी पक्षियों में से एक है। यह पूरे उत्तरी और समशीतोष्ण यूरोप और प्ले आर्कटिक में प्रजनन करता है। इसका वजन लगभग 10 ग्राम है। प्रश्न चार, हाल ही में वरिष्ठ नेता अहमद पटेल का निधन हो गया। वो किस राजनीतिक पार्टी से संबंधित थे? Option A Congress, option B Bhajpa, option C Rajad, option D Male. और आपका सही जवाब है ऑप्शन ए कांग्रेस। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और सोनिया गांधी के राजनीतिक सलाहकार अहमद पटेल का निधन हो गया। इकहत्तर साल के अहमद पटेल तीन बार लोकसभा के सदस्य रहे और पांच बार राज्यसभा के सांसद रहे। अगस्त 2018 में उन्हें कांग्रेस पार्टी का कोषाध्यक्ष नियुक्त किया गया। पहली बार 1977 में 26 साल की उम्र में भरूच से लोकसभा का चुनाव जीतकर अहमद पटेल संसद पहुंचे थे।
प्रश्न पांच, भारत, सिंगापुर और किस देश के त्रिपक्षीय संतिकालीन युद्धाभ्यास सिटमैक्स 20 का दूसरा संस्करण अंडमान समुद्र में हुआ? ऑप्शन ए चीन, option B Thailand, option C England, option D America. और आपका सही जवाब है ऑप्शन बी थाईलैंड। सिंगापुर गणराज्य द्वारा आयोजित भारत, सिंगापुर और थाईलैंड के त्रिपक्षीय संतकालीन युद्धाभ्यास सेटमैक्स 20 का दूसरा संस्करण अंडमान समुद्र में हुआ। भारतीय नौसेना के स्वदेश निर्मित एस डब्ल्यू कोवर्ट कामोर्ता और मिसाइल कोवर्ट कारमुख पोत ने अभ्यास में भाग लिया। प्रश्न छः, रोरीडोमिज फाइलोस्टैचिडिस किससे संबंधित है? ऑप्शन ए चींटी प्रजाति, ऑप्शन बी मच्छर प्रजाति, ऑप्शन सी कोरोना प्रजाति, ऑप्शन डी मशरूम प्रजाति। और आपका सही जवाब है ऑप्शन डी मशरूम प्रजाति। प्रश्न सात, जुहासो तकनीक निम्न में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए पेयजल और स्वच्छता, ऑप्शन बी अभियान कोरोना दवा, ऑप्शन सी स्वच्छता अभियान, ऑप्शन डी ऑनलाइन शिक्षा। और आपका सही जवाब है ऑप्शन ए पेयजल और स्वच्छता। प्रश्न आठ, दो दिवसीय अस्सीवां अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? Option A Maharashtra, option B Gujarat, option C Uttar Pradesh, option D Kerala. और आपका सही जवाब है ऑप्शन बी गुजरात। प्रश्न नौ, कौन सा राज्य भारत में एकमात्र चेरी ब्लॉसम उत्सव आयोजित करता है? Option A Madhya Pradesh, option B Meghalaya, option C Uttarakhand, option D Uttar Pradesh. और आपका सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। प्रश्न दस, महासागरों की निगरानी के लिए कोपरनिकस सेंटिनल सिक्स माइकल फ्लिच उपग्रह का लॉन्च किसने किया? Option A DRDO, option B नौसेना, option C NASA, option D ISRO. और आपका सही जवाब है ऑप्शन सी नासा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।